दोस्तों, कैसा हो कि एक व्यक्ति को जीते जी मरा घोषित कर दिया जाए, उसके नाम से मृत्यु प्रमाण पत्र भी जारी कर दिए जाएं और उस व्यक्ति को अपने जीते जी ही ये साबित करना पड़े कि वो जिंदा है। ये कहानी पूरी फिल्मी लगती है, लेकिन राजस्थान के एक निवासी बाबूराम भील के साथ ये असलियत में घटित हुआ। उन्हें इस घटना के बारे में तब पता चला जब उनके नाम से मृत्यु प्रमाण पत्र जारी कर दिया गया। तो इसमें कोई दो राय तो नहीं है कि ये एक प्रशासनिक गलती की वजह से हुआ था, लेकिन इस गलती की वजह से एक व्यक्ति की जिंदगी में उथल-पुथल हो गई, उसकी कानूनी पहचान छिन गई और इतना ही नहीं, उसकी प्रॉपर्टी और उसके अधिकार भी खतरे में आ गए। जिसके बाद प्रशासन की इस गलती को सुधारने के लिए बाबूराम भील को बहुत सारी कोशिशें करनी पड़ी, पर उनकी किसी भी दलील को सुना नहीं गया।
सिवाना हॉस्पिटल लेकर उसका इलाज करवाया। तथा बाद बाबूराम भील से पूछताछ की गई तथा उसे अनुसंधान किया गया। दौरान अनुसंधान बाबूराम भील ने बताया कि वह प्रशासन पर दबाव बनाने के लिए तथा नाम कमाने के लिए और न्यूसेंस फैलाने के लिए उसने इस कृत्य को अंजाम दिया है। इस मामले में एसआईटी का गठन किया गया था। मोबाइल फोरेंसिक टीम को भी मौके पर बुलाया गया था।
और कानून की नज़रों में उनकी पहचान पूरी तरह से छीन ली गई। तब निराश होकर बाबूराम भील ने एक ऐसी योजना बनाई जिस पर किसी को भी विश्वास नहीं हो सकता, लेकिन उसे उम्मीद थी कि उसके ऐसा करने पर ऑफिसर उसके अस्तित्व को स्वीकार करने पर मजबूर हो जाएंगे। उसने एक योजना बनाई कि वो एक अपराध करेगा जिसकी वजह से वो पुलिस के नजरों में आ जाएगा। एक चौंकाने वाली घटना में बाबूराम भील ने खुद को चाकुओं और पेट्रोल की बोतल से लैस किया और एक स्कूल में जाकर दो टीचर और एक पेरेंट पर हमला कर दिया। इस घटना के बाद पुलिस ने तत्काल ही उसे गिरफ्तार कर लिया और इसी बात की बाबूराम भील ने योजना बनाई थी। गिरफ्तार होने के बाद जब पूछताछ की गई तो बाबूलाल भील ने अपने काम के पीछे की इस अजीबो-गरीब घटना के बारे में पुलिस को बताया। उसने कहा कि उसके पास ये दिखाने के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं था कि वो जिंदा है। उसे डर था कि उसका मृत्यु प्रमाण पत्र जारी होने के बाद बहुत जल्दी उसकी प्रॉपर्टी पर भी कब्जा कर लिया जाएगा, उसकी पत्नी और बच्चों के साथ कोई अनहोनी ना हो जाए। ऐसे में खुद को जिंदा साबित करने की जो तमाम कोशिशें थीं वो नाकाम हो गई थी। उसने खुद को जिंदा साबित करने के लिए मोबाइल टावर पर चढ़कर जान देने की धमकी भी दी थी, लेकिन इससे बात नहीं बनी थी। और स्कूल पर हमला उसने इसलिए किया ताकि पुलिस उसे गिरफ्तार करे और उसके जिंदा होने के सबूत दे। कई बार प्रशासन के द्वारा की गई छोटी-मोटी गलतियों की वजह से किसी व्यक्ति का पूरा जीवन ही बदल जाता है। ये हादसा उन्हीं में से एक है जिसे जीते जी मरा हुआ घोषित किया गया है। इतना ही नहीं, उसके लिए मृत्यु प्रमाण पत्र भी जारी कर दिया गया और अपने आप को जिंदा साबित करने की जद्दोजहद में एक इंसान क्रिमिनल बन गया। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।